जी नमस्कार राजगढ़ वासियों, मेरा नाम कृष्णपाल राठौर है और आप mharo Rajgarh का यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हम इस वक्त सुल्तानिया गांव में खड़े हैं। कई लोगों को ये बात पता नहीं होगी कि सुल्तानिया गांव मां बिजासन maa bhaiswa रानी का जो है वो जन्म स्थली है, यानी कि सुल्तानिया गांव की ही रहने वाली थी मां बिजासन maa bhaiswa. और सबसे पहले जो भी पूजा पाठ का जो भी बड़ा कार्यक्रम होता है वो सुल्तानिया से ही मां बिजासन के दरबार में जाता है। फिलहाल ये सुल्तानिया में एक दिव्य गुरुधाम भी है जिन्हें हम गुरु महाराज कहते हैं। और ये देखिए यज्ञशाला भी यहाँ पर बनी हुई है, कुछ दिनों पहले यहाँ पर यज्ञ भी हुआ था। तो ये पवित्र गुरुधाम के बारे में आज हम आपको जानकारी देंगे, साथ ही में आपको बताएंगे कि सुल्तानिया का ये जो पवित्र गुरुधाम है इसका इतिहास क्या है। सुल्तानिया के लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अपने बच्चों को भी दिखाइएगा ताकि वो भी अपने इस पावन पुण्य धरातल के बारे में अच्छी तरह से जान सके और वो भी आने वाली पीढ़ी को इस गुरु स्थान के बारे में बता सके। नमस्कार गुरुजी।
जय श्री राम।
जय सिया राम। गुरुजी कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम चित्रकूट के रहने वाले।
अरे राम की धरती। तो कितने साल पहले सुल्तानिया आना हुआ था?
हमको यहाँ हो गया दस साल।
दस साल हो गए गुरुजी। तो गुरुदेव ये जो गुरु महाराज का जो स्थान है इसके बारे में कुछ जानकारी आप दे पाएंगे?
जी। जी देंगे। ये देवी
चलते चलते बात करते हैं गुरुदेव, आइए दर्शन भी करवा देंगे ताकि ये गुरुधाम जो है कितने साल पुराना होगा, कुछ आइडिया है आपको?
ये कम से कम डेढ़ सौ साल से ज़्यादा पुराना है।
डेढ़ सौ साल हो गए।
हाँ।
अच्छा, तो इसकी कुछ खासियत, भक्त लोग अगर आए यहाँ पे, इसका कुछ इतिहास, कुछ चमत्कार यदि आपने देखे हो।
यहाँ यहाँ का चमत्कार यही है कि जो भी आता है हृदय से, प्रेम से यहाँ आकर के विनती करता है, कुछ मांगता है तो उसका मनोकामना पूर्ण होती है।
हम्म, हम्म, हम्म,
और सबसे ज़्यादा यहाँ पर डा-, डांडा डोर का मतलब इलाज भी यहीं हो जाता है।
हम्म, हम्म,
जो गाय दूध नहीं देती है, खून निकलता है थन से, वो भी इलाज यहाँ से हो जाता है।
हाँ, हम्म।
धूप, धूप, हाँ पक्का धूप से ही इलाज होता है।
अच्छा, वो इलाज पक्का इलाज होता है, धूप से ही इलाज हो जाता है, मतलब धूप से ही जो है कृपा चालू हो जाती है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो गुरुदेव ये जो स्थान है आपने बताया कि डेढ़ सौ साल पुराना स्थान है, धार्मिक परंपरा भी यहाँ की सुल्तानिया की अलग ही रही है, तो आपको अभी तक सुल्तानिया में कैसा लगा?
हाँ, बहुत अच्छा लगा। बहुत धार्मिक प्रवृत्ति के लोग हैं यहाँ पर। आइए दर्शन कराए आप।
अच्छा जी बिल्कुल, दर्शन आपको गुरु महाराज के हम करवा देते हैं। गुरुदेव ने बताया कि भैया जो भी यहाँ पर ढांडे ढोर जो होते हैं उनका भी इलाज होता है। हमारे मालवा में हम ढांडे ढोर बोलते हैं, तो उनका भी इलाज यहाँ पर होता है।
ये देवीदास जी गुरु टेकचंद दास जी महाराज के शिष्य हैं और देवी जो दास जी महाराज थे वो यहीं के रहने वाले हैं।
और हम्म। हम्म। उनकी चरण पादुका बनी हुई।
हाँ, उनकी चरण पादुका यहाँ बनी।
हम्म।
और गुरु टेकचंद दास जी महाराज जो थे यहाँ पर उनकी पालन भूमि है, मतलब ननिहाल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वैसे टेकचंद दास जी महाराज जो थे वो आगर के पास में वहाँ के झोकर के रहने वाले थे।
हम्म। हम्म। अच्छा जी।
हाँ,
और वो कितने साल पहले उन्होंने यहाँ पे समाधि ली होगी?
उनकी समाधि करछा में है, देवास रोड पे करछा है, वहाँ पर उज्जैन के।
हाँ। हम्म। इस आश्रम में यहीं से समाधि ली थी और करछा में निकले थे ऐसा?
नहीं नहीं, वो करछा, करछा ही में समाधि ली थी।
अच्छा, करछा में ही समाधि ली थी।
हाँ, यहाँ इन्हें आठ दिन की समाधि ली थी, आठ दिन की।
अच्छा।
और ये देवीदास जी महाराज जो हैं वो यहीं पर रहते थे।
हम्म। यहीं पर रहते थे।
हाँ, नागर समाज के थे, यहीं रहते थे।
हम्म।
वो जब समाधि इनने ली गुरु टेकचंद दास जी महाराज ने, तो उनकी सेवा में यहाँ रहे।
हम्म। हम्म। उनकी सेवा में आ रहे हैं।
हाँ, तो जब उनकी समाधि खुली तो उनने यहाँ सेवा में इनको देखा, तो देखने के बाद इनने इनको शिष्य बना लिया।
हाँ। अच्छा, ये पूरा इतिहास है यहाँ का।
इतिहास है। और जब इनने समाधि ली थी, गुरु टेकचंद दास जी महाराज ने जीवित समाधि ली है करछा में।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और जिस समय समाधि ली थी उसके बाद गुरु महाराज ने कहा कि ये चरण पादुका एक झंडा चरण पादुका गांव में है, मंदिर है, वहाँ रखी है और झंडा यहाँ गड़ा है।
हम्म। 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 हाँ। अच्छा, ये झंडा उन्हीं का है।
हाँ, उन्हीं का ही है।
ये झंडा उन्हीं का है।
आज आज भी वो मतलब उस रूप में रखा जाता है, क्योंकि वो तो पहले वाला जो था वो तो बल्कि शरद पूर्णिमा के समय में ये बड़बेला का झंडा बना करके लगाया जाता है यहाँ।
हम्म। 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 तो ये सुल्तानिया के लोगों देख रहे हैं, ये इतिहास है यहाँ का। यदि आपको भी नहीं पता हो तो अपने बच्चों को ये वीडियो ज़रूर दिखाएं, इससे ज्ञान मिलता है। हमारे जो धार्मिक परंपरा है, हमारे गांव में जो आश्रम है, उनकी जानकारी भी उनको मिलती है। गुरुदेव, ये किनकी समाधि है?
ये देवीदास जी महाराज के शिष्य की समाधि है।
अच्छा।
हाँ, गुलाबदास जी महाराज हैं,
ये गुलाब दास जी महाराज का
हम्म।
उनके शिष्य।
उनकी समाधि है।
हाँ,
ये दोनों समाधियाँ कितने साल पुरानी होगी लगभग?
ये कम से कम डेढ़ सौ वर्ष हो गया।
अच्छा, डेढ़ सौ वर्ष हो गया।
हाँ।
ये निर्माण कार्य अभी जो छत्र वत्र है अभी का होगा।
हाँ, ये अभी चल रहा है और ये पंद्रह साल हो गया इसको निर्माण हुए।
अच्छा अच्छा।
ये छतरियों को निर्माण पंद्रह साल हो गया।
हम्म।
ये अभी ये अभी निर्माण हुआ।
पंद्रह साल हो गए। हम्म। हम्म।
त्यागी जी महाराज थे, श्री श्री एक सौ आठ श्री उद्धव दास जी महाराज त्यागी जी सीहोर वाले, सीहोर के शिष्य हैं और अंगद दास जी महाराज के शिष्य थे।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म।
उनके हाथों से ये जीवन उद्धार यहाँ पर हुआ।
अच्छा।
उनका भी एक साल पहले देवलोक गमन हो गया।
हाँ।
उनके बाद उन्होंने गादी गुरुजी ने संभाल ली और जो ये कार्य चल रहा है अभी इसी वर्ष यहाँ इक्कीस कुंडी यज्ञ हुए, छियासी जोड़े बैठे थे।
हम्म। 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 हम्म।
अट्ठाईस फरवरी को यहाँ यज्ञ चालू हुआ था उसके बाद में जो निर्माण हुआ, ये अभी तीन चार वर्ष में हुआ।
हम्म। हम्म। ये जो निर्माण है इसमें कुछ सरकारी सहायता है या फिर जो है?
इसमें शासन की अभी तक कोई भी सहायता नहीं मिली है।
हम्म।
ये सब गांव के जन सहयोग से हुआ है।
हाँ।
मात्र एक जो सामुदायिक उधर भवन बन रहा है, वह शासन के द्वारा वहाँ से कुछ राशि उसकी मिली है और जो भी यहाँ विकास
हम्म। हम्म। बाकी ये पूरा निर्माण कार्य है, ये पूरा लोगों ने बनवाया है।
गांव, गांव की तरफ से है।
ये गांव के जन सहयोग से
अरे क्या बात है, सुल्तानिया वाले मतलब।
हाँ, गांव वालों का सहयोग और उनकी धार्मिक प्रवृत्ति बहुत अच्छी है।
हम्म। हम्म। बहुत अच्छे है जी। एक बार दर्शन करवा सकते हैं गुरुदेव? दर्शन हम करवा देते हैं आपको।
ये गुरु टेकचंद दास जी महाराज हैं, ये इनके गुरु जी हैं, गुरु टेकचंद दास जी महाराज।
और जी ये कौन कौन है ये? हाँ। अच्छा अच्छा।
इनकी मूर्ति स्थापना अभी हुई है, जो यज्ञ
हम्म।
इसी सप्ताह में हुई।
हुआ उस समय हुआ।
हाँ हाँ। क्या बात है जी।
उधर
इनकी जीवित समाधि है, 215 वर्ष हो गए।
अच्छा, 215 वर्ष पुराने ये गुरुदेव हैं जिनकी मूर्ति की स्थापना सुल्तानिया में हुई।
हाँ हाँ
वो 215 वर्ष जो है पुराने गुरुजी थे, मतलब 215 वर्ष पहले समाधि ले चुके थे।
हाँ, समाधि ली उनकी नहीं, करछा में जीवित समाधि वहीं ली।
तो समाधि इन्होंने यहीं ली कि कहीं और? करछा में इन्होंने समाधि। हम्म।
और 8 दिन की समाधि यहाँ लगाई थी उनने।
अच्छा, इसलिए उनका दिव्य दरबार यहाँ पे, दिव्य जो ये मंदिर बनाया गया है यहीं पे ये बना है।
हाँ हाँ, इसी के लिए बनाए हैं।
अभी अट्ठाईस फरवरी को यहाँ मूर्ति की स्थापना की गई और यहाँ शिवालय भी अभी नया बना।
हाँ। हम्म। हम्म।
ये भी अट्ठाईस फरवरी 2023 को यहाँ पे मूर्ति स्थापना की। वहाँ शिव परिवार पूरा विराजमान है।
हम्म। हम्म।
ऐसे धार्मिक कार्य में काफ़ी रुचि लेता है ग्राम सुल्तानिया।
हम्म।
ये जो बाग है, ये शिवालय भी अभी बना है, ये धर्मशाला, ये इसके अंदर मूर्ति भी सभी चल रहे हैं उसमें।
और शिवालय अभी एक बार छत्र दिखा दीजिए। शिखर, शिखर दर्शनम पाप नाशनम होता है, शिखर के दर्शन आप कर लीजिए।
और उसके बाद में यहाँ सामुदायिक भवन बन रहा है, सौ बाई एक सौ आठ फीट का चद्दर का टिन सेट बन रहा है, उसका भी कार्य यहाँ पर चल रहा है।
नंदी देव भी खड़े हुए हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
उसका कार्य करने के लिए जो हमारे ठेकेदार साहब खड़े हैं, इनके हाथों से कार्य चल रहा है।
हम्म।
छः महीने का समय है, छः महीने बाद आप जब भी आओगे आपको एक बहुत बहुत टिन सेट मिलेगा, जो कि यहाँ काफ़ी दिक्कत थी कार्यक्रम करने की, क्योंकि बड़ा गांव है, कार्यक्रम की जगह नहीं थी।
हम्म। जो भंडारा वगैरह जो होते हैं।
हाँ, जो सब सामूहिक कार्य अब यहीं पर होंगे। छः महीने बाद एक सौ बाई एक सौ आठ का चद्दर का टिन सेट मिलेगा।
क्या बात है। हम्म।
उसमें जो हमें जनपद द्वारा राशि दी गई थी और मेरे सहयोग से भी जो राशि दी गई थी।
हम्म। हम्म। मतलब मेन जो है वो जो टीन सेट जो है मेन श्रेय आप ही का है उसमें।
नहीं, वो पूरे गांव का श्रेय, क्योंकि उन्होंने हमें जीत के वहाँ पर पहुँचाया था।
हम्म।
उनकी कद्र करते हुए उन्होंने जो सम्मान दिया था मेरे को, उस सम्मान को मैंने गांव की भावना को देखते हुए जो मेरे को लगा कि वास्तविक मुझे सम्मान गांव वालों ने दिया, उस सम्मान में मैंने यहाँ पर सहयोग के रूप में सात लाख रुपए की राशि या टिन सेट निर्माण में दी है, जिसका कार्य चल रहा है।
हम्म। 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 क्या बात है जी। हाँ।
अभी कार्य भी आप देख सकते हैं, छः महीने में आप जब भी आओगे तब यह कोई सात लाख से वो कार्य पूरा नहीं होगा, यह कार्य कम से कम पच्चीस लाख से होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और गांव के जैसे कि हमारे यहाँ समिति के सदस्य बने ग्यारह हज़ार पाँच पाँच सौ के सौ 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 सदस्य है, और भी हमारे गांव में वरिष्ठ लोग हैं जो यहाँ
हम्म। हम्म। मतलब जो भी गांव के जो लोग हैं वो सभी धार्मिक प्रवृत्ति के हैं और सभी लोग सहयोग करते हैं आपके गांव।
सदस्य भी है। जी सर, सभी सहयोग, गांव का सहयोग ज़्यादा रहा इसमें।
हम्म।
ग्यारह हज़ार पाँच सौ के कम से कम एक सौ पच्चीस सदस्य बन चुके हैं और भी बन रहे हैं।
अरे क्या। हम्म।
तो उनका उनकी राशि से और भी हमारे गांव के मोहनलाल जी सेठ जी है जो कि पचोर सांवरिया टीवीएस के नाम से, उन्होंने भी यहाँ पे पहले भी उनके माता जी के नाम से यहाँ पे एक भवन निर्माण करवाया है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
उन्होंने भी बोला है कि आप पैसे की चिंता ना करें, कार्य करते ऐसे धार्मिक लोग हमारे गांव में बहुत से हैं जिन्होंने पैसे की चिंता ना करते हुए धार्मिक काम में रुचि लेना प्रारंभ किया और उन्हीं का आज बदौलत है कि यह कार्य इतना बड़ा भव्य निर्माण इधर हो रहा है।
हम्म। क्या बात है। नहीं, बिल्कुल, ये भव्य निर्माण भी हो रहा है और ये मंदिर भी, आश्रम में भी बड़ी शांति मिलती है।
और एक बात और मैं कहना चाहता हूँ सर, गुरु जी के बाद में जो यहाँ पर मेंटेनेंस संभाला है हमारे गांव के ही नारायण सिंह जी जो चक्की वाले हैं और मनोहर नागर बिचलीवाड़ी, उन्होंने यहाँ तन मन से और धन से गांव से एक एक रुपये इकट्ठा करके जो आप ये देख रहे हैं ये उन्हीं के मार्गदर्शन हुआ।
जी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
वो जबकि यहाँ नहीं है, परंतु जो है वो हमें कहना पड़ेगा, उसमें कोई दो राय नहीं।
क्या बात है। हम्म। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल है, पूरा गांव ही सहयोगी है। तो ये सुल्तानिया की धरती और ये जो सुल्तानिया के लोग इस वीडियो को देख रहे थे उनको इस, इन आश्रम के बारे में कई लोगों को जानकारी नहीं होती, हम जैसे नए लड़कों को, तो ये तमाम सारी चीज़ें हैं।
और यहाँ
बाकी आप कुछ और बोलना?
यह सर शरद पूर्णिमा पे प्रतिवर्ष एक बहुत धूमधाम से यहाँ कार्यक्रम मनाया जाता है गुरु महाराज के उपलक्ष्य में।
हम्म। हम्म।
यहाँ कम से कम पच्चीस तीस हज़ार जनसंख्या करीब होती है हर वर्ष। और हर हम इसके मैसेज, पेम्पलेट, गाड़ी, फ़ोन, व्हाट्सएप आदि के माध्यम से हम सूचना करते हैं।
हम्म। हम्म।
प्रत्येक साल शरद पूर्णिमा का अवसर पर यहाँ रात्रि बारह बजे को आरती होती है, दिन में तीन बजे भजन संध्या होती है, प्रवचन होते हैं, रात में सामूहिक भंडार होता है पूरा गांव का।
हम्म। हम्म। मतलब त्योहार की तरह मनाया जाता है शरद पूर्णिमा।
त्यौहार से भी ज़्यादा हम रुचि लेते हैं सर इसमें, क्योंकि हमारे गांव का पहला त्यौहार होता है जो कि यहाँ पूरे गांव के, पूरी समाज के, पूरे आसपास के क्षेत्र के लोग यहाँ आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक दिन पहले से यहाँ आना ला जाना लगा रहता है, क्योंकि हम उसको एक त्यौहार से भी ज़्यादा बढ़कर मनाते हैं यहाँ स्थान पे।
अरे क्या बात है जी।
यहाँ आपकी
नहीं, ये मुझे भी अच्छा लगा यहाँ पे आके, और ये बहुत
क्योंकि शरद, शरद पूर्णिमा के दिन उनने जीवित समाधि ली थी गुरु टेकचंद दास जी महाराज ने।
हाँ अच्छा, इसलिए उसको उत्सव के तौर पर आप लोग मनाते, क्या बात है जी।
ये जो मनोहर नागर के मैं बोल रहा सर, ये आ गए जो कार्य कर रहे थे
बाकी अच्छा, प्रणाम बाबूजी, एक बार इनका भी चेहरा भैया दिखा दो कैमरा घुमा के। ये बाबूजी का भी काफ़ी कुछ सहयोग है।
इन्हीं के।
बाकी बहुत अच्छा लगा इस आश्रम पे आके। राजगढ़ वासियों तक ये वीडियो जब पहुंचेगा तो निश्चित तौर पर कुछ अच्छा जो है आपको भी फीडबैक मिलेगा।
आपको, आपको थोड़ा और, और।
और गांव वालों को जो नए लड़के हैं, वो नए लड़के तो इस वीडियो को देखेंगे तो उनको इतिहास कम से कम इस आश्रम के बारे में पता चलेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।